अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपके लिए लाई हूँ chana chaat की इतनी मज़ेदार रेसिपी जो आज से पहले आपने chana chaat खाया होगा वो सब भूल जाएंगे। आप एक दफ़ा इस तरीके से ज़रूर ट्राई करना, यकीन माने आप बार बार बना के खाएंगे, इतना मज़ेदार बनता है। तो रेसिपी आपने पूरी देखनी है और अगर मेरे चैनल पर नए हैं तो काइंडली सब्सक्राइब ज़रूर करना। तो चले शुरू करते हैं। यहाँ पे टमाटर स्लाइस में काट लिए और दो आलू हैं क्यूब में काट लिए और ये उबले हुए चने हैं, इनको पहले भिगो के फिर इनको उबालना है। और ये प्याज है स्लाइस में कटा हुआ, बारीक बारीक इसको काटना है। और यहाँ पे हम दही लेंगे, एक कप दही लेंगे और इतनी सी चीज़ों के साथ हम आठ दस लोगों के लिए chana chaat बना लेंगे। अब इसमें हरी मिर्चों को इस तरह ग्राइंड करके इसमें डालेंगे। छः सात हरी मिर्चें डालनी है और पानी के साथ इस तरह डाल देना है, बहुत ज़्यादा पानी नहीं डालना। और एक चम्मच इसमें कुटा हुआ ज़ीरा डालेंगे और एक चम्मच इसमें नमक डालेंगे। नमक अपने हिसाब से रखना है क्योंकि चनों को उबालते हुए इसमें डाला था। इसको अच्छे से मिक्स करना है ताकि पानी और दही आपस में मिल जाए। अब यहाँ पे सबसे पहले हम चने डालेंगे। इनको आपस में मिक्स नहीं करना है, इस तरह आपने डालना है। तो जब आप किसी को सर्व करेंगे तो देखने में भी बहुत अच्छा लगेगा और खाने में इंतहाई लजीज है। अब इसके ऊपर इस तरह गोभी डालेंगे छोटी छोटी काट के। आप इस तरह ज़रूर बनाइएगा, बहुत मज़ेदार है। आलू डालेंगे, इसके ऊपर इस तरह दही डालेंगे और हरी चटनी इसमें डालेंगे, जो आप मेरे चैनल पे देख सकते हैं कबाब के साथ। बस इसमें लहसुन नहीं डालना, बाकी आपने उसी तरह बनानी है। और यहाँ पे स्ट्रॉबेरी सिरप डालेंगे इसमें, बहुत मज़ेदार जायका आता है इससे। और अगर आपके पास स्ट्रॉबेरी सिरप नहीं है तो आप इसमें रोज़ सिरप या रूह अफ़ज़ा भी डाल सकते हैं। और यहाँ पे इमली का पानी है, इसको भिगो के इसका ऊपर का जो पानी होता है वो इसमें डाल देंगे। इंशाल्लाह आपको पसंद आएगा, एक दफ़ा आप ज़रूर बनाना। आप यकीन करें जिसको आप खिलाएंगे ज़रूर तारीफ़ करेगा, इतना मज़ेदार बनता है। इतनी सी चीज़ों के साथ आप बहुत सारे लोगों के लिए बना सकते हैं। तो अगर आपको मेरी रेसिपीज़ पसंद आती हैं तो काइंडली सब्सक्राइब ज़रूर करना। अल्लाह हाफिज़।